नमस्ते, Regional Flavours में आपका स्वागत है। वैसे तो ज़्यादातर हमारे यहाँ बिना दही की कढ़ी बनती है, जिसकी रेसिपी मैंने अपने चैनल पे डाल रखी है, पर अभी गर्मी बहुत है तो मैंने सोचा क्यों ना दही वाली कढ़ी बनाई जाए। तो आज मैंने बनाई है पंजाबी दही वाली कढ़ी। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए कढ़ी बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हम सबसे पहले एक गहरे बर्तन में लेंगे आधा कप बेसन और उसमें डालेंगे एक कप दही। ये मेरा मेजरिंग कप आधे कप वाला है तो मैं दही दो बार डालूंगी। और फिर इसमें डालेंगे वन फोर टेबलस्पून हल्दी। इसके बाद हम लेंगे आधा कप पानी। इसे थोड़ा-थोड़ा करके हम दही और बेसन में मिलाकर इसे फेंटते रहेंगे और धीरे-धीरे करके हम पूरा आधा कप पानी इसमें डाल देंगे। इसे हम अच्छी तरह से फेंट लेंगे ताकि हमारे बेसन में कोई लम्स ना रहे। अब इसमें मैंने बचा हुआ पानी भी डाल दिया है और इसे फिर से हम फेंट लेंगे। हम इसे जितना अच्छा फेंटेंगे हमारी कढ़ी उतनी ही अच्छी बनेगी। इसे फेंटने के बाद हम इसे 15 मिनट के लिए ढककर रख देंगे। अब हम एक दूसरे बर्तन में लेंगे एक कप बेसन और उसमें डालेंगे वन फोर टेबलस्पून हल्दी, वन फोर टेबलस्पून हींग, वन फोर टेबलस्पून बेकिंग पाउडर, नमक स्वादानुसार और वन फोर टेबलस्पून जीरा। उसके बाद हम लेंगे आधा कप पानी और थोड़ा-थोड़ा करके पानी इसमें डालकर इसे हम फेंट लेंगे। हम बहुत सारा पानी एक साथ नहीं डालेंगे, नहीं तो ये गीला हो जाएगा। और पानी डालते हुए हम इसे फेंटते जाएंगे। हम इसे जितनी अच्छी तरह से फेंटेंगे हमारी पकौड़ियाँ उतनी ही सॉफ्ट बनेंगी। और जितना पानी हमने लिया था उसमें से लगभग आधा पानी बच गया है। अब हम इस फेंटे हुए बेसन में तीन छोटी बारीक कटी हुई प्याज और दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल लेंगे। इसे बेसन में डालकर हम इसे बेसन के साथ मिला लेंगे। अब हम प्याज और मिर्च डालकर इसे बेसन के साथ अच्छी तरह से फेंट लेंगे। और ये देखिए, प्याज और मिर्च अब बेसन के साथ अच्छी तरह से मिल चुकी है। और अब हमारा पकौड़ी का बैटर तैयार हो चुका है। अब हम एक कढ़ाई में लेंगे डेढ़ कप सरसों का तेल और उसे अच्छी तरह से गर्म कर लेंगे। जब तेल से धुआं निकलने लगे तो समझिए तेल अच्छी तरह से गर्म हो चुका है। अब तेल अच्छी तरह से गर्म हो चुका है। अब हम गैस को धीमी कर देंगे और इसमें पकौड़े डालना शुरू करेंगे। हम इसमें एक बार में छः से सात पकौड़ियाँ ही डालेंगे, क्योंकि अगर हम इसमें बहुत ज़्यादा डाल देंगे तो इनको फूलने के लिए जगह नहीं मिलेगी।
और पकौड़ियाँ डालने के बाद हम इसे पलटे से एक बार चला लेंगे ताकि हमारी पकौड़ियाँ हर तरफ से एक जैसी सिकें। पकौड़ी बनाते समय हमें आंच को मध्यम पे ही रखना है, हमें आंच को बहुत तेज नहीं करना है, नहीं तो पकौड़ियाँ बाहर से सुनहरी हो जाएंगी पर अंदर से ये पकेंगी नहीं। अब पकौड़ियाँ अच्छी तरह से तल चुकी हैं, इसे हम कढ़ाई से निकाल लेंगे। इसी तरह से हम बाकी की पकौड़ियाँ भी तलकर निकाल लेंगे। अब हम कढ़ाई से बाकी का तेल हटा लेंगे। इसमें सिर्फ दो टेबलस्पून तेल छोड़ेंगे और इसमें डालेंगे वन फोर टेबलस्पून सरसों, फिर डालेंगे वन फोर टेबलस्पून हींग और सरसों के क्रैकल होने पे हम इसमें डाल देंगे एक मध्यम आकार की लच्छेदार कटी हुई प्याज और दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च और इसे मध्यम आंच पर सुनहरा होने तक भुन लेंगे। अब हमारी प्याज भी अच्छी तरह से भुन चुकी है। अब हम इसमें जो घोल हमने सबसे पहले तैयार करके रखा था उसे डाल देंगे। क्योंकि इस घोल में दही पड़ी हुई है तो इसको डालते समय मैंने गैस को बंद कर दिया है। और जिस बर्तन में हमने घोल को तैयार किया था उसमें आधा कप पानी डालकर उससे बेसन को अच्छी तरह से मिलाकर कढ़ाई में डाल दिया है। अब हम गैस को जला लेंगे और इसे तेज आंच पर पकाना शुरू करेंगे। हमें इसे लगातार चलाते हुए पकाना है ताकि दही फटे नहीं। इसे चलाते हुए हम तब तक पकाएंगे जब तक इसमें एक उबाल ना आ जाए। अब इसमें एक उबाल आ चुका है। अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालते जाएंगे। सबसे पहले मैं इसमें सिर्फ एक कप पानी डालूंगी और इसे बेसन के साथ अच्छी तरह से मिला लूँगी। अब पानी डालकर भी हमें इसे लगातार चलाते रहना है ताकि इसमें लम्स ना पड़े और हमारी दही फटे नहीं। जब एक कप पानी को अच्छी तरह से इसमें मिला लें, फिर इसमें एक और कप पानी डाल दें। तो कुल इसमें हम दो कप पानी डालेंगे और इसे हम चलाते हुए इसमें एक उबाल आने देंगे। दही वाली कढ़ी बनाते समय बस एक बात का ध्यान रखें, जब पानी डालने के बाद इसमें उबाल आ जाए तभी नमक डालें। अब हम इसमें डालेंगे स्वादानुसार नमक, हाफ टेबलस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और वन थर्ड टेबलस्पून धनिया पाउडर। इन मसालों को कढ़ी के घोल के साथ अच्छी तरह से मिला लेंगे और इसे धीमी आंच पर 15 मिनट के लिए पकने देंगे। ये देखिए, 15 मिनट के बाद हमारी कढ़ी अच्छी तरह से पक चुकी है और इसकी कंसिस्टेंसी मुझे बिल्कुल परफेक्ट लग रही है। अब हम इसमें पकौड़ियाँ डाल देंगे। मैंने थोड़ी सी पकौड़ी ऐसे ही खाने के लिए बचा ली है।
पकौड़ी डालकर हम इसे कढ़ी के साथ मिला लेंगे और इसमें मध्यम आंच पर एक उबाल आने देंगे। अब इसमें उबाल आ चुका है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसे ढककर रख देंगे। अब हम इसके तड़के की तैयारी कर लेंगे। इसमें तड़का लगाने के लिए हम सबसे पहले लेंगे डेढ़ चम्मच देसी घी और उसमें डालेंगे दो लाल मिर्च और वन फोर टेबलस्पून हींग। जब मिर्च और हींग घी में पक जाए तब हम गैस को बंद कर देंगे और इसमें डालेंगे वन फोर टेबलस्पून कश्मीरी लाल मिर्च और उसे घी में मिला लेंगे। उसके बाद हम इस तड़के को कढ़ी में डाल देंगे और ये देखिए, हमने इस तड़के को कढ़ी में डाल दिया है और इसे अच्छी तरह से मिला लिया है। हम कढ़ी को स्टीम्ड राइस और कटी हुई प्याज के साथ सर्व करेंगे। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिए ताकि फ्यूचर वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। इस रेसिपी को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। अपना और अपने परिवार का ध्यान रखिए। आपसे मिलते हैं हम अगली वीडियो में।